आज हम लाइफ एक्स में आपको बताएंगे कि अगर कड़ी पत्ते को बालों में तीन बाल लगा लिया तो फिर कुछ ऐसा होगा जिसे देखकर आप चौंग जाएंगे जी हाँ दोस्तों कड़ी पत्ता जो भारतिय पकवानों में स्वाद बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है कड़ी पत्ता दिखने में नीम के पत्तों के जैसा होता है इसलिए इसे काला नीम या फिर मीठा नीम भी कहा जाता है इसमें कई सारे ओशद्ये गुन भी पाये जाते हैं इनकी महक और स्वात से खाने में तो स्वात आता ही है साथ ही ये हमारे स्वास्ते के लिए भी काफी उप्योगी होते हैं दोस्तों कड़ी पत्ते पेट के रोगों के लिए भी बहुत पायदेमंद होते हैं और इसकी जड़ का इस्तेमाल हमारी आंकों और किड्नी के रोगों के लिए भी किया जाता है कड़ी पत्तों में आईरन, कॉपर, जिंक, भरपूर मात्रा में होते हैं और इसी के साथ कड़ी पत्ते बालों की कई तरह की प्रोब्लम्स को दूर करने में भी उप्योगी है दोस्तों बालों का समय से पहले स्वेध होना ये आज के समय में एक आम बात है लेकिन ये जानना बहुत ही जरूरी है कि बालों के स्वेध होने के क्या कारण हो सकते है क्योंकि जादतर लोगों की मत्र 20 या 30 की उम्र में ही बाल स्वेध होने शुरू हो जाते हैं दोस्तों इसके कई कारण हो सकते हैं बाले जैसे की खराब लाइफ या फिर भोजन में सही मत्रा का पोशन ना मिलना दोस्तों कड़ी पत्ते बालों को काला करने में काफी मददकार साबित होते हैं इनका नियमित तोर पर उप्योग करने से आपके बाल लंबे काले और मजबूत होंगे बालों की जड़ों को मजबूत बनाते हैं कड़ी पत्ते दोस्तों अकसर लोग बालों को काले करने के लिए बाजार में उपलवद डाइस का इस्तेमाल करते हैं लेकिन ये कैमिकल सेबरपूर डाइस और परदूशन की वज़े से हमारे बाल कमजोर हो जाते हैं और बालों को काफी नुकसान पहुँचता है दोस्तों कड़ी पत्तों में वो सारे पोशक तत्व पाई जाते हैं जो बालों के लिए विशेश तोर पर लाबकारी है कड़ी पत्तों का पेश्ट बनाकर बालों की जड़ों में लगाएं आप चाहें तो कड़ी पत्ते को खा भी सकते हैं अगर आपको इसके कड़वे स्वास से कोई परिशानी ना हो ऐसा करने से आपके बाल काले लंबे और घने हो जाएंगे और साथ ही आपके बालों की जड़ और मजबूत होंगे और साथ ही आपके बालों में डैंडर्फ की समस्या भी दूर होगी तो चले दोस्तों जानते हैं कि बालों को काले लंबे और गने बनाने के लिए कड़ी पत्तों का इस्तिमाल कैसे करें बालों के लिए कड़ी पत्तों का पेस्ट दोस्तों थोड़े से कड़ी पत्ते लें और इन्हें पानी से अच्छे से दो लीजिए और फिर इन्हें अच्छी तरह से पीस कर एक पेश्ट बना लीजिए अब इस पेश्ट में थोड़ा सा दही मिला कर इसे अपने बालों पर लगाएं इस मिश्रन को अपने बालों में 20-25 मिनट के लिए छोड़ दें और फिर उसके बाल शैंपू से अपने बालों को धो लीजिए इससे आपके बाल काले, लंबे और गने होंगे और साथ ही उनमें कुदर्ती चमक आएगी कड़ी पत्य का तेल दोस्तों कुछ कड़ी पत्य लेकर उन्हें साप पानी से अच्छी तरह से दो लें और फिर इसे सूरज की धूप में सूखने के लिए छोड़ दें जब तक ये अच्छी तरह से सूख न जाए और फिर इसे पाउडर के रूप में पीस लें अब दोसों मिली लीटर नारियल का तेल या फिर जतून के तेल में चार से पाउडर के मिलाएं और इसे उबालें और फिर उबलने के बाद आच बंद करके तेल को ठंडा होने के लिए रख दें अब इस तेल को अच्छे से चान कर एक शीशी में अच्छी तरह से बंद करके रख लें हर रोज रात में सोने से पहले इस तेल को अपने सर में लगा कर अपने बालों की अच्छे से मालिश करें दोस्तों अगर इस तेल को हलकी आँच पर गरम करके लगाया जाए तो ये जल्दी असर दिखाएगा और फिर अगली सुबह अपने बालों को शैंपू करके धोले दोस्तों इस सुपाय को आप रोजाना या फिर हर दूसरे दिन कर सकते हैं इससे आपके बालों को बहुत लाब होगा कड़ी पत्तों की चाए दोस्तों कड़ी पत्तों की चाए बनाने के लिए कड़ी पत्तों को पानी में उबाल लें और फिर इसमें नीबू और चीनी मिलाएं और एक हफते तक रोजाना इस चाए को पिएं ऐसा करने से आपके सफेद हो चुके बाल काले हो जाएंगे और साथ ही लंबे और मजबूत भी होंगे दोस्तों इसके साथ ही ये चाये आपके पाचन तंतर के लिए भी काफी फाइदेमंद होती है तो दोस्तों ये है हमारा आज का खास टोपिक जिसमें हमने आपको बताया कि कड़ी पत्तों को बालों में तीन बार लगाने से होगा कुछ ऐसा कि आप चौंग जाएंगे उमीद है आपके जानकरी पसंदाई होगी दोस्तों आपको मर ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय जरूर दें अगर आपको मर ये वीडियो फाइदेमंद लगे तो इस वीडियो को अपनी दोस्तों से शेयर करना ना भोले क्योंकि दोस्तों आप लोगों का एक शेर किसी की जिन्दगी संबार सकता है लाइक और कमेंट करके इस वीडियो के बारे में अपना फीड़बैक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सबस्क्राइब करना ना भूले कीप शेरिंग एंड कीप स्पोर्टिंग अस हम आपको जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ थैंक्स पो वाचिंग